दोस्तों, मैं मुकेश शर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Digital Service में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं HDFC Bank के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स की और उसके साथ Urja Global के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स की डिटेल हम एक ब्रीफ एनालिसिस करेंगे इसके बारे में। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, लेकिन उसके पहले कहना चाहूँगा अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और telegram की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, उसको भी चाहो तो आप ज्वाइन कर सकते हो ताकि स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट अपडेट की जो भी न्यूज़ आती हैं सबसे पहले आपको मिल जाए। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। ये आप आर्टिकल देख सकते हैं कि HDFC Bank ने क्वार्टर थ्री का जो रिजल्ट आया है उसमें प्रॉफिट में जंप इनकी आई है अट्ठारह परसेंट की। अगर हम बात करें ईयर ऑन ईयर की, फिगर में बात करें तो दस हज़ार तीन सौ बयालीस करोड़ का एक स्ट्रॉन्ग रेवेन्यू बैंक ने जनरेट किया है, जो बहुत ही पॉजिटिव बात है इस बैंक के लिए। वहीं पर अगर हम बात करें इसके नेट इंटरेस्ट इनकम की, तो for the quarter under review grew, अगर हम नेट इंटरेस्ट की बात करें तो तेरह परसेंट का एक हमें ग्रू उसमें ग्रोथ देखने को मिल रही है। और फिगर वाइज देखें तो अट्ठारह हज़ार चार सौ तैंतालीस करोड़ का इनका जो है नेट इंटरेस्ट इनकम जनरेट हुई है, जो एक साल पहले सोलह हज़ार तीन सौ सत्रह करोड़ रुपए की हमें देखने को मिल रही थी। वहीं पर अगर हम बात करें the result were broadly in line with market expectation, यानी कि जो मार्केट की एक्सपेक्टेशन थी उसके आसी पा वो अंडर लाइन ही रहा है, यानी कि जो मार्केट ने उम्मीद करी थी सेम वैसा ही रिजल्ट बैंक ने हम लोगों को दिखाया है। बात करें अगर ईयर ऑन ईयर ग्रोथ थी नेट प्रॉफिट की, तो वो बारह से अट्ठारह परसेंट की बढ़ी है। वहीं नेट नेट इंटरेस्ट इनकम भी हमको ग्यारह से सत्रह परसेंट तक बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। वहीं अदर इनकम और नॉन इंटरेस्ट रेवेन्यू जो कम आया है वो आया है आठ हज़ार एक सौ तिरासी करोड़ रुपीज़ का। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देख लीजिएगा, जो कि सेम एक साल पहले कितना देखने को मिल रहा था हमको, सात हज़ार चार सौ तैंतालीस करोड़ रुपीज़ का, जिसके अंदर हमको दस परसेंट की ग्रोथ देखने को मिल रही है वाई ओ वाई बेसिस के ऊपर। वहीं पर the private lender advance grew at sixteen point five percent, यानी कि इनके एडवांसेस में भी हमें काफ़ी ग्रोथ देखने को मिल रही है साढ़े सोलह परसेंट की। और साथ ही साथ उनका जो कोर नेट इंटरेस्ट मार्जिन है वो four point one one percent का था। HDFC Bank ने प्रेस रिलीज होने प्रेस रिलीज में ये चीज़ जो है क्लियर करी है। अब हम ओवरऑल अगर माने तो बैंक का जो रिजल्ट्स है वो काफ़ी एक्सीलेंट आया है, इसे आप एक्सीलेंट कह सकते हैं। तो अगर आप ब्लू चिप कंपनी के अंदर निवेश करना चाहते हैं तो HDFC Bank banking sector का लीडर है। प्राइवेट बैंक की बात अगर हम करें तो, तो आप इसको बाय कर कर चल सकते हैं करंट प्राइस के ऊपर for the long term. Disclaimer देना चाहूँगा, सेबी सेबी रजिस्टर्ड एडवाइज़र नहीं हूँ, तो कृपया निवेश करने से पहले खुद की रिसर्च या अपने financial advisor की सलाह जरूर ले लें। अब हम बात करते हैं Urja Global के रिजल्ट्स के बारे में, तो वीडियो में बने रहें। इसके पहले एक अपडेट देना चाहता हूँ, मैंने हाल ही में पेड सर्विस स्टार्ट करी है जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना व्हाट्सएप सपोर्ट नंबर दे दूंगा, मेल भी दे दूंगा। किसी तरह की कोई इंक्वायरी चाहिए तो आप उसमें हमको फर्दर डिटेल पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर आप एक पॉइंट देखिए, कुछ नोट करिए रिजल्ट्स के पहले। अब हम आ चुके हैं इनके पहला पॉइंट देखिए क्या है इनका कि इन्होंने पिछले क्वार्टर यानी कि सितंबर 2021 में जो क्वार्टर सेकेंड क्वार्टर था उसकी रिजल्ट इन्होंने नहीं दिखाए हैं। तो इस बार इन्होंने सेकेंड क्वार्टर के और थर्ड क्वार्टर के रिजल्ट एक साथ दिखाए हैं, तो उस पर भी चर्चा करेंगे हम लोग। और साथ ही साथ एक पॉइंट और निकल कर आ रहा है कि अब यहाँ पर एक इनका जो पॉइंट निकल कर आ रहा है कि we could not conduct over review of the statement in accordance with the standard in review, यानी कि जो भी ऑडिटर रिव्यू होता है वो कंडक्ट नहीं करा पाए थे। उसके पीछे का जो कारण बता रहे हैं वो क्या बता रहे हैं, India accounts of India in absence of documentary evidence due to seizure of record documents, यानी कि इसके कारण जो है ये अपना जो भी रिव्यू था कंडक्ट था, इनके जो ऑडिटर्स का रिव्यू जो कंडक्ट कराते हैं वो नहीं उपलब्ध करा पाए थे, क्योंकि कारण क्या था कि due to seizure of record documents, computer and electronics data by GST department on raid of the premises of 20, यानी कि इनके रेड जो पड़ी थी जीएसटी डिपार्टमेंट की, जिसके कारण जो भी उनके डेटा थे सारे उनके पास सीज थे। इसी कारण जो है इन्होंने अपना फाइनेंशियल जो ऑडिटर रिपोर्ट्स होती है वो कंडक्ट नहीं करा पाए हैं। अब हम कर चलते हैं कंपनी के सीधा रिजल्ट्स के ऊपर। तो अब हम आ चुके हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स के ऊपर। यहाँ पर देख सकते हैं कि unaudited stand alone financial results की हम बात कर रहे हैं। अब रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन अगर हम कंपनी का देखें तो वो निकल कर आ रहा है, देखिए सारी वैल्यू इन लैक्स है तो हम यहाँ पर 930 लाख का बताएंगे, यानी कि 9 करोड़ 30 लाख का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन आया है। टोटल रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन अगर आप देखें तो नौ सौ इकसठ लाख रुपए का, यानी कि 9 करोड़ इकसठ लाख रुपए का देखने को मिल रहा है। वहीं पर अगर हम पिछले क्वार्टर की बात करें, जिसका रिजल्ट भी इन्होंने आज ही दिखाया है, मात्र 61 लाख रुपीस का, और यहाँ पर 9 मंथ्स का यानी ईयर ऑन ईयर बेसिस पर अगर एक बार कंपेयर करें तो देखते हैं क्या डेटा निकल कर आ रहा है। अगर हम बात करें 2020, एक साल पहले की, यानी कि जो थर्ड क्वार्टर से बात अगर हम करें, क्योंकि 9 मंथ का डेटा यहाँ पर है, तो उसमें इनका जो रेवेन्यू था वो था 8,749 करोड़ रुपीस का, यानी कि कितना 8,749 करोड़, जो कि इस बार का मात्र 3,319 करोड़ लाख रुपए का देखने को मिल रहा है। यहाँ पर वैल्यू लाख्स में है तो आप इसे कन्वर्ट कर सकते हैं, तो 33 करोड़ का रेवेन्यू हमें देखने को मिल रहा है, जो कि पिछले क्वार्टर में कितने का था, 87 करोड़ रुपीस का, यानी कि वाई ओ वाई बेसिस पे बात करें तो रेवेन्यू में अच्छी खासी गिरावट हमें देखने को मिल रही है। वहीं पर अगर हम बात करें इनके एक्सपेंसेस की तो एक्सपेंसेस में भी देख सकते हैं आप कि ट्वेंटी थ्री लैक्स का एक्सपेंस देखने को मिल रहा है हमको, जो कि सितंबर क्वार्टर में थर्टीन लैक्स का था। वहीं पर वाई ओ वाई बेसिस की बात करें तो कितना था? थर्टी टू लैक्स का। वहीं इस बार इनका एक्सपेंसेस कितना हो गया है? सिक्सटी वन लाख का। यानी कि इनके जो टोटल एक्सपेंसेस, माफ़ी चाहता हूँ, अदर एक्सपेंसेस दिखा रहा है यहाँ पर। टोटल एक्सपेंस की बात करें तो इस बार का निकल कर आ रहा है नौ सौ उनचास लाख रुपए का, यानी नौ करोड़ उनचास लाख रुपए का एक्सपेंस देखने को मिल रहा है। वहीं पिछले क्वार्टर में फाइव फिफ्टी टू लैक्स का था। और अगर हम साल वाई ओ वाई बेसिस की बात करें तो यहाँ पर एटी फाइव करोड़ का था और यहाँ पर थर्टी टू, यानी कि एक्सपेंस में हमें कमी देखने को मिल रही है, क्योंकि रेवेन्यू जब नहीं आ रहा है तो एक्सपेंस भी कंपनी का कम हुआ है। सेकेंड जो थर्ड पॉइंट है प्रॉफिट, जिसमें मेन फोकस होना चाहिए हमारा, तो प्रॉफिट लॉस बिफोर टैक्स, थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, ये देखिएगा आप, यहाँ पर आता है कंपनी का नेट प्रॉफिट, ये देख सकते हैं आप ये वाला, तो मात्र ग्यारह लाख छियानवे हज़ार का प्रॉफिट कंपनी ने जनरेट कर पाई है, जो कि पिछले क्वार्टर नौ लाख रुपए का था। वाई वाई बेसिस की बात करें तो इनका काफ़ी घटा है, एक सौ सत्तावन लाख रुपए से घट करके कंपनी का जो प्रॉफिट आया है वो पचहत्तर लाख रुपए का आया है। यानी ओवरऑल अगर हम रिजल्ट की बात करें तो ओके ओके रिजल्ट है, बहुत अच्छा रिजल्ट नहीं है। तो जिस हिसाब से कंपनी के शेयर्स हमें भगा लगातार भागते हुए देखने को मिल रहे थे, तो डेफिनेटली इस रिजल्ट्स के बाद यहाँ पर हमें लोअर सर्किट देखने को मिलेगा। तो जो ऊपर लेकर के फंस गए हैं तो उनसे कहना चाहूँगा कि हमेशा मैं कहता हूँ कि पेनी स्टॉक में उतना ही पैसा लगाएं जितना कि पेन आप सहन कर सकें। तो अब यहाँ पर लगातार गिरावट हमें देखने को मिलेगी, कितना गिरेगा कितना नहीं गिरेगा ये तो वक्त बताएगा, लेकिन थोड़ा सा पेशेंस रखने की आवश्यकता है आप लोगों को। लॉन्ग टर्म का व्यू हो कोई बात नहीं, होल्ड करिए, फ्यूचर में देखते हैं कंपनी क्या परफॉर्म करती है। आई होप वीडियो पसंद आया है आप लोगों को। वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।